सौ दिन में लौटाई लूट की सामग्री। धोलका के अंगड़िया लूट में लूट का दो करोड़ का मामला कोर्ट की कार्यवाही के बाद गृह मंत्री की मौजूदगी में लौटाया गया। लुटेरे सूरत की आंगड़िया फर्म से करोड़ों रुपए लूटकर फरार हो गए थे। दीपावली के दौरान हुई लूट की घटना में आंगड़िया फर्म के एक कर्मचारी ने ग्रामीण पुलिस से संपर्क किया। अहमदाबाद ग्रामीण पुलिस खेड़ा और आणंद जिला पुलिस ने संयुक्त अभियान चलाकर अमरेली से सूरत लौटते समय आंगड़िया फर्म के कर्मचारियों से सूरत के माहेश्वरी भवन में लूटपाट की घटना का खुलासा हुआ, जिसमें कुल दो करोड़ का सामान आज हीरो के पार्सल व नकदी समेत लौटाया गया। गृह मंत्री हर्ष संघवी की मौजूदगी में यह सामान लौटाया गया। आरोपित अक्षर अंगड़िया फर्म व गुजरात अंगड़िया फर्म से करोड़ों रुपए लूटकर फरार हो गए थे। वे अमरोली के सूरत के लिए रामदेव ट्रेवल्स में सवार होकर सूरत जा रहे थे। उसी दौरान 19 अक्टूबर 2022 की रात करीब 2:30 बजे अहमदाबाद गांव में घटना की सूचना मिली। शिकायतकर्ताओं से बहुत कम जानकारी मिली। हालांकि अहमदाबाद ग्रामीण पुलिस को सूचना मिली कि धोलका तालुका के थाना क्षेत्र के गुंडी गांव बस स्टैंड के पास पूर्व योजना के अनुसार बस में सवार 11 लोगों ने बस को रोका और लूटपाट की। न्यायालय ने 100 दिनों में लूट का मलमत्ता लौटाया। राज्य के गृह मंत्री हर्ष संघवी ने कहा कि बड़ी रकम होने के कारण शिकायतकर्ता को चिंता थी कि अगर यह कोर्ट का मामला बन गया तो काफी समय बर्बाद हो सकता है, उनके लिए अपना सामान लाना मुश्किल हो जाएगा। एक बार फिर शिकायतकर्ता ने हमसे कहा कि हमें शिकायत दर्ज नहीं करानी चाहिए, आप बस हमें आइटम वापस कर दें, लेकिन हम ऐसा नहीं करना चाहते थे। अभियुक्तों को शीघ्र गिरफ्तार करें और न्यायालय की कार्यवाही शीघ्र पूर्ण करें। और यह कहते हुए प्रसन्नता हो रही है कि दीपावली के समय जब आप सब दीपावली मना रहे थे, उस समय अहमदाबाद ग्रामीण पुलिस ने उनके परिवार के साथ दिवाली नहीं मनाई और उनका पता लगाने के लिए कड़ी मेहनत की। आज केवल 100 दिनों की कार्यवाही के बाद सूरत की आंगनिया फर्म ने कोर्ट से निर्गत माल की रिहाई प्राप्त कर करोड़ों रुपए का निगमित माल वापस कर दिया है।